Welcome back friends. So LCBD का मतलब होता है letter of credit bill discounting. तो LCBD का एक डिफरेंट प्रोडक्ट आज हम समझेंगे जिसको LCBD purchase प्रोडक्ट बोलते हैं, letter of credit bill discounting purchase side पे। तो LCBD और LC के बारे में मैंने आपको ऑलरेडी lecture नंबर 32 एंड lecture नंबर 31 में क्लियर किया हुआ है। अगर आप ये video को देखने से पहले अगर ये दोनों वीडियोस देख लेंगे तो आप इस लेक्चर को थोड़ा सा और बेहतर तरीके से और डेप्थ में और और ज़्यादा कंसेप्चुअली जान पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज का लेक्चर। तो सबसे पहले LCBD जो मैंने lecture नंबर 33 में आपको कवर करवाया था, जो कि LCBD Sales Side के एंगल से था, उसके बारे में थोड़ा सा मैं आपको ब्रीफ कर देता हूं प्रोसेस, ताकि आपको एक इमेज बन जाए आपके दिमाग में और आपको पता चल जाए कि भाई LCBD Sales के साथ LCBD purchase का क्या डिफरेंस है। देखिए, जब भी कोई ट्रांजैक्शन होती है परचेज या सेल्स की, चाहे वो डोमेस्टिक इंडिया के अंदर ही हो रही हो, चाहे वो फॉरेन कंट्री के अंदर ही हो रही हो, तो उसमें जो सप्लायर होता है, सप्लायर कौन है? जो माल बेच रहा है, जो बेच रहा है माल। और बायर कौन होता है? आपको पता ही है, जो माल खरीद रहा है, माल खरीद रहा है या जिसने पेमेंट करनी है। ये मैं, आप सोचेंगे कि ये तो ऑब्वियस ही बात है, पर मैं ये चीज़ें जानबूझ के इजी लैंग्वेज में लिख रहा हूँ ताकि आपको जो कॉन्सेप्ट है उसको समझने में आसानी हो। जिसने पेमेंट करनी है, मतलब जिसकी लायबिलिटी है पेमेंट करने की, ये वो बंदा है जिसको पेमेंट मिलनी है, जिसको पेमेंट मिलनी है। ठीक है जी। ये जो बैंक है ये इस बंदे का बैंक है, सप्लायर का बैंक है, ये बायर का बैंक है। ये दोनों बैंक सेम भी हो सकते हैं, डिफरेंट भी हो सकते हैं, इसमें कोई डिटेल में जाने वाली बात नहीं है। तो देखिए सबसे पहले क्या होता है, सबसे पहले जो ये बायर और सप्लायर है दोनों मिलके ये आपस में एक फैसला करते हैं, एक एग्रीमेंट करते हैं। सबसे पहले क्या एग्रीमेंट करते हैं? माल खरीदने और बेचने का। बायर को माल चाहिए, वो सप्लायर को अप्रोच करता है कि भाई मेरे को ये आ, माल आप बना के दे दो या मेरे को ये माल बेच दो। तो ये दोनों आपस में एग्रीमेंट करते हैं। एग्रीमेंट में जो भी माल की स्पेसिफिकेशन है वो स्पेसिफिकेशन वगैरह डिसाइड करते हैं, कौन सी डेट तक ये सप्लायर माल डिलीवर करेगा ये डिसाइड करते हैं, बायर सप्लायर को पेमेंट कैसे कैसे करेगा, कितना अगर कोई एडवांस भेजेगा भी या नहीं भेजेगा, या माल डिलीवर होने पे कितना पैसा भेजेगा, या डिलीवर होने के बाद ड्यू डेट पे नब्बे कितने दिन बाद डिलीवरी के पैसा भेजेगा, नब्बे दिन बाद, साठ दिन बाद, तीस दिन बाद, एलसी बैक्ड ट्रांजैक्शन होगी या बिना एलसी की ट्रांजैक्शन होगी, कैसे ट्रांसपोर्ट किया जाएगा, by ship, by road transport होगा, बाय रेल ट्रांसपोर्ट होगा, मतलब ये आपस में ये चीज़ें आप आपस में बैठ के ये लोग डिसाइड करते हैं। ठीक है।
अब क्या हुआ कि सप्लायर जो है, जो माल बेच रहा है, जिसको पेमेंट मिलनी है, इसको भरोसा नहीं है बायर के ऊपर कि ये बंदा मेरे को पेमेंट करेगा या नहीं करेगा, सप्लायर को भरोसा नहीं है। तो बायर कहता है कि भाई आप मेरे पे भरोसा रखिए, मेरे, मैं आपको गारंटी देता हूं कि भाई मैं आपको पेमेंट करूंगा। सप्लायर कहता है कि मेरे को तेरे पे कोई विश्वास नहीं है कि तू मेरे को टाइम पे पेमेंट करेगा या नहीं करेगा, मेरे को तो एक बैंक की गारंटी लगा ला के दे कि बैंक गारंटी करे तेरे बिहाफ पे कि भाई तू टाइम पे पेमेंट करने वाला बंदा है। तो अब क्या होगा, बायर अपने बैंक के पास जाएगा, बायर अपने बैंक के पास जाएगा और उसको ये ट्रांजैक्शन के बारे में बताएगा कि भाई मेरे को ऐसे माल खरीदना होता है ये एबीसी सप्लायर से, तो वो मेरे पे ट्रस्ट नहीं कर रहा, वो कह रहा है कि भाई आप मेरे को गारंटी दो तो मैं आपको माल दूंगा, पेमेंट की गारंटी दो। तो बायर इसको बोलेगा अपने बैंक को कि आप मेरे बिहाफ पे इसको गारंटी दे दो, आप मेरे बिहाफ पे इसको गारंटी दे दो। तो बायर का बैंक बोलेगा कि भाई मैं, तू मेरा कोई रिश्तेदार थोड़ी लगता है, मैं तेरे बिहाफ पे गारंटी क्यों दूं किसी दूसरे बंदे को, कल को तू मेरे को पैसे वापस ना करे, तू मेरे मेरे पैसे डुबा दे तो मैं किससे रिकवर करूंगा फिर पैसे। तो फिर बायर जो होता है वो अपने जो बैंक को जब अप्लाई करता है तो वो LC facility, letter of credit facility, letter of credit word से आप कंफ्यूज मत होइएगा, बस आप आसान भाषा में इतना समझ लीजिए कि ये बायर का बैंक इसके बिहाफ पे गारंटी दे रहा है सप्लायर को कि ये बंदा टाइम पे पेमेंट करेगा, अगर इस बंदे ने टाइम पे पेमेंट ना करी तो मैं जिम्मेवार हूं, मैं आपको पेमेंट करूंगा टाइम पे। तो ये गारंटी पत्र दे रहा है बस, ठीक है। तो ये LC facility के लिए अप्लाई करेगा इस बैंक के पास। और मैंने आपको समझाया कि ये बैंक भी बोलेगा कि भाई तू मेरा रिश्तेदार थोड़ी है कि मैं तेरे लिए ऐसे कोई गारंटी इशू कर दूं। तो ये बैंक अपने आप को पूरा सिक्योर करेगा ये LC facility देने के लिए, वो इस बायर का पूरा क्रेडिट असेसमेंट करेगा। वो क्रेडिट असेसमेंट कौन करता है? आप ही लोग तो करते हो वो असेसमेंट। वो क्रेडिट असेसमेंट उसका पूरा कंप्लीट करेगा, उससे प्रॉपर्टी भी मॉर्गेज करवाएगा, अपनी सिक्योरिटी के लिए प्रॉपर्टी मॉर्गेज करवाएगा, करंट एसेट्स पे चार्ज लेगा। जब वो पूरी तरह से इस बायर के ऊपर कॉन्फिडेंट हो जाएगा, बायर्स का बैंक, तो वो इसके ऊपर इसको एलसी इशू कर देगा, तो वो इसको एलसी इशू कर देगा। अगेन एलसी वर्ड से कंफ्यूज नहीं होना। तो ये समझ लीजिए आसान भाषा में कि ये इसको गारंटी, गारंटी दे देगा, गारंटी दे देगा। किसकी गारंटी? इस बंदे की गारंटी कि ये बायर आपको ड्यू डेट पे इस ट्रांजैक्शन के लिए पेमेंट कर देगा, अगर ये पेमेंट नहीं करेगा तो आप मेरे से पेमेंट ले लेना, ठीक है। तो पर जब ये गारंटी पत्र देगा तो जो बायर और सप्लायर के बीच में ट्रांजैक्शन हुई है उस ट्रांजैक्शन का पूरा कच्चा चिट्ठा यहां पे लिखा जाएगा।
उस ट्रांजैक्शन को यहाँ पे पूरा डिटेल में लिखा जाएगा कि भाई क्या टर्म्स हैं, कौन सा माल सप्लाई होगा, कौन सी स्पेसिफिकेशन का माल होगा, क्या रेट, क्या उसका प्राइस होगा, कैसे शिपमेंट होगी, शिपमेंट की, शिपमेंट मीन्स ट्रांसपोर्ट कैसे होगी, और ट्रांसपोर्ट कब तक होगा, ट्रांसपोर्ट कब तक होगा, कब तक इसका डिलीवरी होगा, और सारी जो इन दोनों ने आपस में टर्म्स डिसाइड की थी। देखिए ये बैंक तो उन्हीं टर्म्स के ऊपर गारंटी दे रहा है ना इस बंदे की, तो इसके जो गारंटी पत्र में वो सारी कंडीशनें, वो सारी शर्तें लिखी जाएंगी जो इन दोनों ने आपस में डिसाइड की हैं। याद रखिएगा वो कंडीशनें कौन डिसाइड करता है, ये दोनों डिसाइड करते हैं। और इसमें ये लिखा जाएगा कि ये एलसी कितने पीरियड की है, मान लीजिए नब्बे दिन की, नाइन्टी डेज की एलसी है, तो ये बायर का बैंक इसको सप्लायर को बोलेगा कि भाई आपकी नब्बे दिन की एलसी है कि अगर नब्बे दिन के अंदर अंदर ये बंदा आपको पेमेंट नहीं करता तो आप मेरे से पेमेंट ले लीजिएगा, ठीक है। तो ये गारंटी पत्र इसको निकाल के दे दिया। अब बॉल जो है वो सप्लायर के कोर्ट में आ गई है, अब बॉल सप्लायर के हाथ में आ गई है। अब सप्लायर को गारंटी मिल गई है, उसको अब जो ये लेटर, जो इसको ये पत्र मिला है, जो ये लेटर मिला है, जो काइंड ऑफ सप्लायर और बायर का एग्रीमेंट भी जिसके अंदर इंक्लूडेड है काइंड ऑफ, तो अब सप्लायर की जिम्मेवारी है कि भाई वो इस एलसी के अंदर जो शर्तें लिखी गई थी, जो चीजें लिखी गई थी, उसको मद्देनजर रखते हुए, उसको ध्यान में रखते हुए अपनी सारी माल को तैयार करे, अपना सारा काम पूरा करके रखे। जब वो इस माल को सारा तैयार कर देगा, सब पूरा कर देगा, तब वो क्या करेगा कि अपनी जो एलसी है वो एलसी को यूज कर देगा बायर्स बैंक से पेमेंट लेने के लिए ड्यू डेट पे नब्बे दिन बाद, ठीक है। ये होगी नॉर्मल एलसी की ट्रांजैक्शन। अब LCBD Sales में क्या होगा, LCBD Sales में सप्लायर क्या करेगा, वो करेगा कि भाई मैंने माल तैयार कर दिया, सप्लायर बोलेगा मैंने माल तैयार कर दिया, माल तैयार कर दिया है और माल डिस्पैच भी कर दिया है, माल डिस्पैच भी कर दिया, ठीक है। अब एलसी का टाइम कितने दिन का है, नब्बे दिन का। इसको तो डिस्पैच के नब्बे दिन के बाद पेमेंट मिलनी है अगर ये नॉर्मल एलसी ट्रांजैक्शन होती। पर अब हम डिस्कस क्या कर रहे हैं, LCBD Sales. Sales का मतलब है ये सप्लायर वाली discounting है, यानी कि इसमें जो बंदा सेल्स मतलब सेल मतलब जो बेच रहा है, जो माल बेच रहा है वो इस facility को यूज कर रहा है। और जो हम LCBD Purchase जो आज का टॉपिक है जो उसको सीखेंगे, उसमें हमारी LCBD Purchase है, यानी कि जो बंदा परचेज कर रहा है वो उस facility को यूज कर रहा है। तो ये एक डिफरेंस रहेगा, वो नेक्स्ट स्लाइड में हम समझेंगे। तो अब इसने माल तैयार कर दिया, माल डिस्पैच भी कर दिया, पर इसको इस गारंटी पत्र की शर्तों के मुताबिक इसको डिस्पैच के नब्बे दिनों के बाद पेमेंट मिलनी है, ठीक है। किससे पेमेंट मिलनी है, इस बंदे से। अगर ये पे नहीं करेगा तो ये पे करेगा, तो पेमेंट की गारंटी तो पक्की है, पेमेंट तो होगी होगी, क्योंकि बैंक तो कभी झूठ बोल नहीं सकता, बैंक तो पे करेगा ही करेगा।
पर इसमें ध्यान देने वाली बात सप्लायर के लिए ये होती है कि उसने जो सारा काम अपना किया है वो अपना सारा काम इस एलसी की शर्तों को अंदर अंदर रह के किया है, ठीक है। तो अब सप्लायर कहता है कि यार 90 दिन तक पेमेंट की वेट कौन करेगा, 90 दिन बाद पेमेंट आएगी, तब तक तो मेरा काम रुक जाएगा, मेरे को और भी ऑर्डर्स प्रोसेस करने हैं, और भी काम करना है, मेरे को और भी माल खरीदना है, तो काश मेरे को ये पैसे अभी मिल जाते, काश कुछ ऐसा सिस्टम होता कि ये पैसे 90 दिनों की जगह मेरे को आज की आज ही मिल जाते। तो सप्लायर क्या करेगा, वो अपने बैंक के पास जाएगा, वो सप्लायर अपने बैंक के पास जाएगा और बोलेगा कि भाई साहब ये लीजिए मेरे सारे कागज, ये सारे प्रूफ, इनवॉइस, पैकिंग का पैकिंग लिस्ट, मतलब वो एक्सपोर्ट के केस में होती है पैकिंग लिस्ट, ये ट्रांसपोर्टर की रसीद, ट्रक वाले की लॉरी रसीद लगा लीजिए या एयरवे बिल लगा लीजिए, बिल ऑफ लेडिंग लगा लीजिए शिपिंग कंपनी के केस में, ये रसीद, ये एलसी की कॉपी, ये एलसी कि भाई मैंने सारा काम इस एलसी के अंदर रह के किया है, ये मैंने माल डिस्पैच कर दिया इस बंदे को, ये एलसी इस बैंक ने इशू की हुई है और इस बैंक की गारंटी है कि ये बैंक ड्यू डेट पे 90 दिन बाद पेमेंट करेगा। क्या आप इस कंफर्ट पे, क्योंकि इस बैंक ने गारंटी दी है और बैंक कभी मुकर नहीं सकता, क्या आप इस कंफर्ट पे मेरे को पैसे जो मेरे को 90 दिन बाद मिलने हैं, क्या वो पैसे मेरे को आप आज दे सकते हैं? आप मेरे को आज ये पैसे दे दीजिए, आप 90 दिन बाद इस बंदे से पेमेंट ले लेना टाइम पे, मतलब या इस बंदे या इस बंदे से, जैसा भी केस हो, आप 90 दिन बाद इनसे पेमेंट रिकवर कर लेना, मेरे को आज ही पेमेंट कर दीजिए क्योंकि आपके पास ये गारंटी है। तो ये सप्लायर का बैंक बोलेगा ठीक है जी, हम आपको ये चीज देख सकते हैं, इसके लिए आपको एक हमारे पास loan facility के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। सप्लायर कहता है अच्छा loan facility के लिए अप्लाई करना पड़ेगा, इसके लिए भी कई बैंक अप्लाई करवा, करवाते हैं loan facility के लिए इस चीज के लिए। कई बैंकों के पास बैक एंड के ऊपर ही ये चीज अलाउड होती है कि जितना मर्जी ये काम कराई जाओ, इसके लिए कोई क्रेडिट के पास भेजने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो चलो मान लीजिए ये छोटा बैंक है, ये बोलता है सप्लायर को कि आपको मेरे पास लोन के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। सप्लायर बोलता है कि क्या लोन के लिए अप्लाई करूं मैं आपके लिए, क्या बोलते हैं इस चीज को? वो बोलेगा LCBD, letter of credit bill discounting sales, letter of credit bill discounting sales facility बोलते हैं, आप इस तरह की facility के लिए मेरे पास अप्लाई कीजिए। तो ये सप्लायर बोलेगा कि इसके लिए मेरे को आपको प्रॉपर्टी भी देनी पड़ेगी, मॉर्टगेज भी करनी पड़ेगी प्रॉपर्टी। सप्लायर का बैंक बोलेगा आपको कोई प्रॉपर्टी देने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपकी जो ये पेमेंट है वो पेमेंट सिक्योर्ड है, 90 दिन बाद इसने पेमेंट करनी करनी है, इसने एलसी इशू करी ही करी है, तो मैं इससे पेमेंट अपने आप ले लूंगा, ये तो फेल हो ही नहीं सकता, बैंक थोड़ी फेल हो जाएंगे ऐसे, तो पेमेंट प्रॉपर्टी देने की आपको कोई जरूरत नहीं है। फिर सप्लायर बोलेगा कि सर ये जो मेरी ये सारा बिल है ये तो 100 रुपए का बिल है टोटल, ठीक है, जिसकी पेमेंट मेरे को 90 दिन के बाद मिलनी थी, पर आप मेरे को ये पेमेंट आज दे रहे हो और आप ये पेमेंट इस बंदे से 90 दिन बाद लोगे, तो आपका तो पैसे का नुकसान हो रहा है ना, क्योंकि सप्लायर का बैंक इसको आज पैसे भेज देगा, इससे पैसे लेगा नब्बे दिन बाद। तो सप्लायर के बैंक ने तो नब्बे दिन के लिए अपना पैसा इसकी तरफ लगा दिया ना, तो सप्लायर के बैंक, सप्लायर का बैंक जो है वो नब्बे दिन के लिए जो पैसा इसने इसकी तरफ लगाया है वो उसके ऊपर कोई कमाई तो करेगा ना, कुछ तो कमाएगा ना, तो वो इसके ऊपर discounting चार्जेस लेगा। क्या लेगा? Discounting चार्जेस। वो बोलेगा सप्लायर का बैंक कि सर आपको ये LCBD इशू करवाने के लिए कोई प्रॉपर्टी देने की जरूरत नहीं है, कोई कुछ देने की जरूरत नहीं है। आपका अगर ये इनवॉइस सौ रुपए का है तो ये इसकी पेमेंट जो है वो नब्बे दिन के बाद अगर आनी होती है तो नब्बे दिन डिवाइड बाय मैं इजी के लिए कर लेता हूँ, तीन सौ साठ दिन का एक साल है, इंटू मान लीजिए उसने आठ परसेंट के ऊपर ब्याज लगाया कि आठ परसेंट का पर एनम ब्याज नब्बे दिन के लिए मैं जितना भी बनता है मैं उतनी पेमेंट काट के आपके खाते में डाल देता हूं और इससे मैं ड्यू डेट पे सौ रुपए ही ले लूंगा। यानी कि मान लीजिए ये दो रुपए की फिगर बनती है, फॉर एग्जांपल कैलकुलेशन आप देख लीजिएगा, मान लीजिए ये दो रुपए की फिगर बनती है तो सप्लायर का बैंक इसको अठानवे रुपए दे देगा, अठानवे रुपए दे देगा, दे देगा और ड्यू डेट पे इससे सौ रुपये ले लेगा। अब इसमें कैच क्या रहता है कि ये अठानवे रुपए देगा कब, अठानवे रुपए दिए कब जाएंगे, ये देखने वाली बात है। देखिए एलसी के ये इस बैंक ने गारंटी दी है इस बंदे को कि भाई आपको मैं ये गारंटी पत्र दे रहा हूं कि अगर आप इन गारंटी पत्र की शर्तों के मुताबिक माल देंगे, सप्लाई करेंगे, तो मैं लायबल हूं पेमेंट करने के लिए। अगर आपने इन शर्तों को तोड़ा तो मैं भी फिर आपकी अपनी गारंटी से पीछे हट जाऊंगा। अगर आपने इन शर्तों के मुताबिक अगर आपने इकतीस अगस्त तक माल डिलीवर करना था और आपने तीस सितंबर तक लगा दी तो मैं फिर लायबल नहीं हूं भाई, फिर तो आप मेरा या तो गारंटी पत्र अमेंड करवाओ, चेंज करवाओ, ठीक है। पर अगर आपने गारंटी पत्र में लिखा है कि इकतीस अगस्त तक माल डिलीवर होगा और आपने तीस सितंबर लगा दी डिलीवरी करने में, यानी ट्रांसपोर्टर की रसीद जनरेट करने में, तो मैं लायबल नहीं हूं क्योंकि आपने इस, इसकी शर्तों को पूरा नहीं किया। तो सप्लायर का बैंक ये इंश्योर करना चाहेगा कि भाई इस बंदे ने एलसी की शर्तों को पूरा किया है ये अठानवे रुपया छोड़ने से पहले, ठीक है। तो सप्लायर का बैंक ये अठानवे रुपया छोड़ने से पहले जो ये कागज आए हैं और एलसी आई है इसको इस बैंक के पास एक्सेप्टेंस के लिए भेजेगा, एक्सेप्टेंस के लिए भेजेगा, बोलेगा इनको कि भाई साहब ये कागज चेक कर लो, ये आपकी इशू की गई एलसी चेक कर लो कि आपको इसमें कोई ऑब्जेक्शन तो नहीं है। जब ये बायर्स का बैंक इसको ओके कर देगा कि नहीं जी कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, ये ऑब्वियसली बायर की कंफर्मेशन लेगा। जब ये इसको एक्सेप्ट कर देगा नहीं जी मेरे को कोई दिक्कत नहीं है, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है, ये बिल्कुल ओके है, अगर आप इसके अकॉर्डिंग अगर माल डिस्पैच्ड है तो मैं लाइबल हूं अपनी पेमेंट के लिए। बायर के बैंक ने जैसे ही इसको एक्सेप्टेंस दी, ओके किया, फिर ये अठानवे रुपया इसको छोड़ देगा, क्योंकि अब बायर का बैंक मुकर नहीं सकता, क्योंकि अब उसने एक्सेप्टेंस दे दी कि भाई सारा कुछ कायदे के अनुसार है, सारा कुछ एग्रीमेंट के अनुसार है।
ठीक है, तो ये होती है LCBD Sales की ट्रांजैक्शन, जिसमें सेल्स यानी कि जो सेल कर रहा है बंदा, जो सप्लायर है, वो इस facility के लिए अप्लाई करता है। यानी कि इसके अंदर सेलर वाली साइड के ऊपर काम रहता है। सेलर इस बैंक के पास जाएगा, facility के लिए अप्लाई करेगा, लोन सैंक्शन, facility सैंक्शन करवाएगा, और उसके बाद जो ये दो रुपए के चार्जेस कटेंगे, अठानवे रुपए की पेमेंट ले रहा है ये यहाँ पे, वो अठानवे रुपए की पेमेंट मतलब दो रुपए के चार्जेस का खर्चा भी बियर करेगा, यानी कि बैंकों के साथ लाइजनिंग की तकलीफ बियर करेगा, दो रुपए का खर्चा भी बियर करेगा। तो इस facility में LCBD Sales के एंगल में जरूरतमंद बंदा कौन है? जरूरतमंद बंदा कौन है? सेलर है जरूरतमंद बंदा, जिसको इसकी जरूरत है और वो इसको यूज कर रहा है। ठीक है, तो ये तो प्रोसेसेस मैंने आपको बताई दी है। तो आई होप आपको LCBD Sales तो एटलीस्ट समझ में आ गया होगा, जो ऑलरेडी मैंने lecture no. 33 में कवर किया है। अब आपको ध्यान से सुनना है कि LCBD Purchase क्या चीज होती है। अब ध्यान से सुनना है जो हमारा आज का टॉपिक है। देखिए LCBD Purchase क्या चीज होती है। अगेन वही सप्लायर है, ये वही बायर है, इसको माल खरीदना है। फिर से मैं हिंदी में लिखूंगा ताकि आपको एक चीजें दिमाग में फिट हो जाए। इसको माल खरीदना है मतलब पेमेंट करनी है। ये कौन है बंदा? इस, ये, इसको माल बेचना है, पेमेंट इसको मिलनी है, पेमेंट मिलनी है। ठीक है, तो ये बात है। तो अब इनके बीच में एग्रीमेंट होगा, इनके बीच में एग्रीमेंट होगा। एग्रीमेंट में वही डिसाइड होगा कि कैसे माल बेचा जाएगा, क्या माल बेचा जाएगा, कब शिपमेंट होगी, कब नहीं, ये वो। ठीक है, तो अब इस सिस्टम में क्या होगा कि अब सप्लायर बोलेगा कि भाई जो मेरे को पेमेंट है जी, सप्लायर अब देखिए ये ट्रांजैक्शन तब यूज में आती है जब सप्लायर की फुटिंग स्ट्रांग हो, सप्लायर मतलब थोड़ा सा बार्गेनिंग पावर सप्लायर की ज्यादा हो, बड़ा सप्लायर हो, थोड़ा सा ज्यादा होल्ड हो और बायर उसके ऊपर डिपेंडेंट हो, तो काइंड ऑफ वो सिचुएशन है। सप्लायर बोलेगा बायर को कि भाई साहब देखिए बात ऐसी है, मेरे को किसी पचड़े पुचड़े में नहीं पड़ना, ठीक है, सारा कुछ तूने ही देखना है, मेरे को तो अगर जब मैंने तेरे को माल डिस्पैच कर दिया, जब माल डिस्पैच हो गया, इनवॉइस वगैरह जनरेट हो गया, तो मेरे को तो पेमेंट उसी टाइम चाहिए, मेरे को तो पेमेंट चाहिए ही चाहिए।
ठीक है, ये तू देख कि तेरे को पेमेंट कैसे करनी है कैसे नहीं, तेरी जिम्मेदारी है। मैं कहीं पे भी अपने बैंक के बुंक के पास नहीं जाऊंगा जा, जाने वाला LCBD करने के लिए, कुछ करने के लिए। और हाँ, मेरे को ये थोड़ी बहुत गारंटी भी चाहिए कि भाई तू पेमेंट मेरे को करेगा, ठीक है। तो अब बायर ने इसको गारंटी दिखाने के लिए एक बार एलसी इशू करवा के दिखा दी कि भाई ठीक है, एलसी की कॉपी भेज दी कि भाई ठीक है गारंटी है। तो अब बायर क्या करेगा, पहले तो वही करेगा, इस बैंक के पास, अपने बैंक के पास एलसी की ट्रांजैक्शन करने के लिए जाएगा कि भाई एलसी इशू करवा दो, एलसी इशुएंस करवा दो। बैंक ने एलसी इशू कर दी, इसके कंफर्ट के बेस पे इसको सारा एडजस्ट करके बायर ने अपनी प्रॉपर्टी भी रख दी, सब कुछ कर दिया। तो बायर्स के बैंक ने इसको एलसी इशू कर दी। अब एलसी इशू कर दी, अब बायर का बैंक आपको जैसे लास्ट ट्रांजैक्शन समझाई थी पिछले स्लाइड में, लाइबल हो जाएगा पेमेंट के लिए, लाइबल हो जाएगा पेमेंट के लिए, पेमेंट के लिए अगर सारे जो एग्रीमेंट में जो एलसी में जो शर्तें लिखी गई हैं अगर वो पूरी हो जाए, ठीक है। तो इसने एलसी इशू कर दी, तो इसने बायर ने इसको कॉपी भेज दी एलसी की कि ले, ये लो भाई साहब एलसी आपकी इशूड है और ये आप इस चीज़ को पकड़ो, ठीक है। तो अब क्या होगा, अब सप्लायर के पास अब एक कंफर्ट आ गया कि भाई ठीक है एलसी वगैरह इसने खुलवा ली है, तो ये अपना काम कुम करना शुरू कर देगा, माल बनाना शुरू कर देगा, ठीक है। तो अब जब इसने माल तैयार कर दिया, अब जब इसने ट्रांसपोर्ट कर दिया, तो अब इस बैंक की इसको कोई ज़रूरत नहीं है, इस बैंक की कोई ज़रूरत नहीं है। तो इसने क्या किया कि इसको डॉक्यूमेंट्स भेज दिए, इसने इसको डॉक्यूमेंट्स भेज दिए, कागज़ भेज दिए कि ये इनवॉइस है जी, ये ट्रांसपोर्टर का प्रूफ है कि ये ट्रांसपोर्टर की रिसीट जनरेट हो गई है, ये आपकी एलसी है, अब मेरे को पेमेंट दो तब मैं आपको माल डिलीवर करवाऊंगा, ठीक है। कागज़ सारे भेज दिए और एलसी भेज दी। अब ये बायर क्या करेगा, अब बायर एक और बैंक के पास जाएगा। मान लीजिए उदाहरण के तौर पे कि ये एचडीएफसी बैंक है और ये कोटक महिंद्रा बैंक है, कोटक महिंद्रा बैंक है। तो जो ये बायर है अब कोटक महिंद्रा बैंक के पास चला गया, उसको कहने लग गया कि सर मैंने ना एक एलसी इशू करवाई थी एचडीएफसी बैंक से। कोटक बोलेगा अच्छा जी। कहता कि उस एलसी के बेस पे मैंने इस बंदे से माल तैयार करवा लिया, वो माल सारा उसने डिस्पैच कर दिया, ये उसके कागज़ हैं, ठीक है जी। तो कोटक महिंद्रा बैंक बोलेगा अच्छा जी। तो वो बायर बोलता है कि भाई देखो मेरा जो सप्लायर है वो तो बहुत बड़ा फ्रंट फुटिंग पे है, उसको वो तो कुछ हिल के राजी नहीं है, उसको तो पैसे से मतलब है, पैसा चाहिए, ठीक है। अब मेरे को पैसा उसको भेजना है किसी कैसे भी करके, मेरे पास पैसा है नहीं, ये एलसी है नब्बे दिन की, मेरा बैंक तो इसको नब्बे दिन बाद पे करने को तैयार है, पर ये बंदा पैसे लेने को तैयार नहीं है नब्बे दिन बाद। तो discounting बैंक बोलेगा कि भाई ये चीज़ है कि आप मेरे को कागज़ दिखाइए, सॉरी इसमें नब्बे दिन वाला ट्रांजैक्शन नहीं आएगा, इसमें एलसी नब्बे दिन, हाँ नब्बे दिन वाला ट्रांजैक्शन ही आएगा, तो नब्बे दिन वाला ट्रांजैक्शन आ गया, तो उसको कंफर्मेशन होगी कि हाँ भी पेमेंट करेगा, पर वो पेमेंट उस तरह से लेने को तैयार नहीं है, ठीक है। तो अब ये मतलब बेसिकली सप्लायर उस तरह से discounting वाला काम करने को तैयार नहीं है, वो इसको कह रहा है कि भाई नब्बे नब्बे दिन तू अपने आप देख, मेरे को पेमेंट भेज दे बस। तो बायर discounting बैंक के पास गया और उसको बोला कि भाई कोटक महिंद्रा बैंक को कि भाई ऐसे चीज़ है, तो उसने उसको डॉक्यूमेंट दिखाई है। कोटक महिंद्रा बैंक ने डॉक्यूमेंट चेक किए और बायर ने बोला कि भाई हमें इस बंदे को पेमेंट भेजनी है और नब्बे दिन बाद ये बैंक आपको पेमेंट कर देगा, आप इस बंदे को पेमेंट भेज दो मेरे बिहाफ पे, यानी कि कोटक महिंद्रा बैंक सप्लायर को या सप्लायर के बैंकर को पेमेंट भेज दे और नब्बे दिन बाद आप इस बैंक से ले ले, ठीक है। तो कोटक महिंद्रा बैंक बोलेगा कि सर आपको इसके लिए एक facility के लिए अप्लाई करना पड़ेगा मेरे पास, ठीक है। कई बैंक अप्लाई करवाते हैं, कई बैंकों के पास स्टैंड, बड़े बैंकों के पास स्टैंडर्ड होता है कि भाई अप्लाई करने की जरूरत नहीं है, आप सीधा जितनी मर्जी लो। क्यों? तो बायर बोलेगा क्या facility के लिए अप्लाई करना पड़ेगा सर? वो कोटक महिंद्रा बैंक बोलेगा LCBD purchase, क्योंकि आप परचेजर हो, आप बायर हो, तो ये letter of credit bill discounting facility आपके लिए है, आपकी आपको फैसिलिटेट करने के लिए है, ना कि इसको, ठीक है। वो बायर बोलेगा कि अच्छा जी LCBD purchase, इसमें मेरे को कोई आपको प्रॉपर्टी भी देनी पड़ेगी? कोटक महिंद्रा बैंक बोलेगा नहीं जी, कोई प्रॉपर्टी देने को आपको जरूरत नहीं है, ये जो बायर का बैंक है, ये जो आपका पुराना एचडीएफसी बैंक है, इसकी कंफर्मेशन है, आपने मेरे को कागज चेक करवाने हैं कि आपके जो कागज है इस एलसी के मुताबिक ही थे, ठीक है, और मैं आपके इस एचडीएफसी बैंक से कंफर्मेशन लूंगा, एचडीएफसी बैंक से एक्सेप्टेंस लूंगा, सॉरी, जैसे इसने ली थी पिछली स्लाइड में, एक्सेप्टेंस लूंगा कि ये इन डॉक्यूमेंट्स के ऊपर ओके है और एलसी की लाइबिलिटी के लिए ओके है। जब ये मेरे को एक्सेप्टेंस दे देगा तो मैं इसको पेमेंट भेज दूंगा। कितनी पेमेंट भेज दूंगा? कितनी पेमेंट भेज दूंगा? पूरी की पूरी सौ रुपए की पेमेंट भेज दूंगा, ठीक है। मैं इसको पेमेंट भेज दूंगा और बाकी के चार्जेस आपसे रिकवर कर लूंगा, ठीक है। तो आपको मेरे को उसके चार्जेस पहले ही पे करने हैं। तो ये discounting facility इसमें क्या वर्क करेगी, बायर्स अपने कोटक महिंद्रा बैंक को बोलेगा और कोटक महिंद्रा बैंक उसके बेसिस पे जो सप्लायर को है वो सप्लायर को फुल एंड फुल पेमेंट जो है उसकी ट्रांसफर कर देगा और जो बायर है उससे उसके चार्जेस रिकवर कर लेगा। और जो बायर का बैंक है एचडीएफसी बैंक है, ठीक है, जो दूसरा बैंक था, तो वो ड्यू डेट पे इसको पूरे के पूरे पैसे पे कर देगा और बाकी का बैलेंस ये कमा लेगा, ठीक है। तो इस facility के अंदर दो बैंक बायर ने इन्वॉल्व किए और दोनों बैंकों को किसने अप्रोच किया? बायर ने ही अप्रोच किया, सप्लायर को किसी चीज से कोई मतलब नहीं था।
किसी चीज से कोई मतलब नहीं था सप्लायर को, ठीक है, उसको अपनी पेमेंट से मतलब था, उसको पेमेंट अपनी मिल गई, ठीक है। और सारी जिम्मेवारी किसने ली, बायर ने ली। सारा खर्चा किसने उठाया, बायर ने उठाया। तो ये LCBD purchase facility है, ठीक है। तो इसमें मजे की बात एक और मैं आपको बताता हूं। पहले तो ये होता था, पहले क्या होता था कि भाई जो ये बायर का इशूइंग, इशूइंग बैंक है, जिसने एलसी इशू की है और जिसने एलसी डिस्काउंट की है, ये दोनों अलग अलग होने चाहिए, समझ रहे हैं ना। क्योंकि अब इसने एलसी इशू की, इसने डिस्काउंट की, ठीक है, तो ड्यू डेट पे ये इसको पेमेंट करेगा, एचडीएफसी कोटक को पे करेगा, ये तो बात समझ में आती है। अगर मैं ये बोलूं आजकल क्या चल रहा है, अगर, अगर मैं ये बोलूं कि इशूइंग बैंक भी एचडीएफसी था और बायर ने डिस्काउंट भी किससे करवा लिया, एचडीएफसी से ही करवा लिया, मतलब ये बैंक अलग से है ही नहीं, इशूइंग बैंक भी सेम है, discounting बैंक भी सेम है, यानी कि ड्यू डेट में एचडीएफसी ने अपने आप को ही पेमेंट करनी है अपनी ही एलसी की, ठीक है, काइंड ऑफ दैट सिचुएशन, ठीक है। तो ये चीज भी आजकल चलने लग गई है, ये चीज भी नॉर्मल हो गई है, issuing bank and discounting bank भी सेम होने लग गए हैं, ठीक है। वैसे और लगता था कभी किसी टाइम पे ये चीज सेम होती नहीं थी, पर आजकल सब ये सब चलने लग गया है, राइट। तो इस ट्रांजैक्शन में ये सप्लायर जो था वो बिल्कुल फ्री हो गया, इसको कोई मतलब नहीं था, बायर ने ही अपने आप ये सारी facility को अरेंज किया और सारा मैनेज किया इस facility को। तो इस facility में क्या बेनिफिट रहता है बेसिकली, इस facility में बेनिफिट ये भी रहता है कि अगर इस जैसे ये एलसी इशुएंस करवानी थी, पहली ट्रांजैक्शन क्या थी एलसी इशुएंस की, कोई एक दो परसेंट कमीशन के ऊपर, कुछ कमीशन के ऊपर कमीशन चार्ज कर लिया और एलसी इशुएंस कर दी बैंक ने, ठीक है, तो कुछ कम खर्चा पड़ा, एक दो परसेंट का खर्चा पड़ा। फिर ये discounting का खर्चा भी कोई बहुत ज़्यादा नहीं होता, चार पाँच परसेंट मान लीजिए कोई इतना लगा दिया। कोई बार अगर सेम बैंक की इशूइंग बैंक है, सेम बैंक की discounting बैंक है, कई बार वो लगाता ही नहीं है ज़्यादा खर्चा, ठीक है। तो यहाँ पे भी इशुएंस का भी खर्चा कम लगा, ये भी कम लगा खर्चा, ठीक है। तो कुल मिला के मान लीजिए एलसी इशू करवाने का और ये डिस्काउंट करवाने का बायर को खर्चा पड़ गया मान लीजिए पाँच से छह परसेंट का टोटल ये ट्रांजेक्शन करने का, जिससे सप्लायर को पूरी पेमेंट हो गई, ठीक है। पर इसमें मजे की बात यह है कि मान लीजिए अगर बायर ये वाला रूट ना चूज करता और अपना सीसी लिमिट यूज करके पेमेंट भेजता, सीसी लिमिट यूज करके पेमेंट भेजता, तो उसको कम से कम नौ परसेंट ब्याज पड़ता, साढ़े नौ परसेंट, साढ़े आठ, नौ परसेंट ब्याज पड़ता। तो ये जो ट्रांजैक्शन होती है ना, इस ट्रांजैक्शन से बायर को इंटरेस्ट कॉस्ट की सेविंग भी होती है, ठीक है। तो कई बैंक इस चीज के ऊपर भी इसको पिच करते हैं कि आपको इंटरेस्ट आर्बिट्रेज करने का मौका मिलेगा, इंटरेस्ट सेव करने का मौका मिलेगा, और आप नब्बे दिन बाद ही आपको तो पेमेंट करनी है ना, तो नब्बे दिन कहाँ आप सीसी यूज करके इसको पेमेंट करते और नब्बे दिन तक नौ परसेंट ब्याज पे करते, और कहाँ इस ट्रांजेक्शन पे आप पाँच छः परसेंट सात परसेंट पे ऊपर ही क्लियर हो गए सारा, और आपको नब्बे दिन बाद ही पेमेंट करनी है अपने इस बैंक को, ठीक है। तो इस तरी-, इस तरीके से भी इस चीज़ को देखा जाता है, ठीक है। आई होप मैं आपको इसका मीनिंग क्लियर कर पाया। कुछ क्वेरी हो तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में डाल के पूछिएगा। बाकी नेक्स्ट वीडियो में मैं मिलूंगा आपको। Thank you very much.